हेलो एवर्वन आप टिकम सिंग स्वलिंग की स्टेडिंग इन विनिट्सा नेशनल मेंमोरियल मेडिकल उनिवर्सिटी विनिट्सा यूक्रेन आइम फ्रॉम इंदौर एंबीबीएस अब्रोड यह जो ऑप्सन है यह मैंने सोचा भी नहीं था पहले तो ठीक है क्योंकि हमारा सब का यहीं ड्रीम होता है कि इंडिया में हमको कोई इंडिया की मेडिकल कॉलेज मिले वहीं से हम करें और यह हम चाहते हैं और यह मैंने भी सोचा था लेकिन फिर आप करते हैं नीड देते हैं उसके बाद ड्रॉप लेते हैं और फिर आपको अब्रोड अगर आता है तो आप उसको जूस करते हैं कोई दिक्कत नहीं हो से मेरा मैं बात करूं तो मेरे 400 अबो मांक्स हैं मैं यह इसलिए बता रहा हूं क्योंकि हमारा जो एक लाइसू तीन सो तक के जो मांक्स वाले बच्चे होते हैं वह दरसल एंब्लोड प्रिफर करते हैं तो ऐसा नहीं है मतलब चुकि नीट का अभी का कॉंपूटिशन है तफ कॉंपूटिशन की वजह से जो की बहुत अच्छी बात है उसकी वजह से जो हैर मार्क्स वाले सब्सक्राइब से चूस किया था था थो फ्रेंट अध्य नुसए उनने बोला था तो मैं उनसे फिर मिला उससे हमको कोई दिक्कत तो नहीं होगी तो उन्होंने मुझसे यही बात बताई कि ऐसी कोई प्रॉब्लम है नहीं इस चीज के लिए मतलब आप क्योंकि आप पहले स्टुडेंट नहीं हो जो वाहां जिनका एड्मिशन हो रहा है इवरी यर महां इंडियन स्टुडेंट्स हैं जाते हैं उनका एड्मिशन होता है तो पूरा जो एक प्लेटफोर्म है जो एक स्टेज है वह आपके लिए सेट है ऐसी इस मतलब यह नॉर्मल चीजों के लिए कोई प्रॉब्लम आपको आईगी नहीं दूसरी बात उन्होंने यह बताई कि जो हमारा मौट्यू यह है इंस्पारिंग माइंड जो टीम है उसका मौट्यू यह है कि आप जब छे साल बाद आपका जो एंबीबिस पूरा कंप्लीट हो तो उसके बाद हम यह चाहते हैं कि आप एक इंडियन मेडिकल ग्रेजूएट जो एक अच्छा इंड उनिवर्सिटी की तो उनिवर्सिटी में अगर हम देखे तो नौर्मल इंग्लेस स्पिकिंग टीचर से कोई दिक्कत नहीं है और सारे हल्पूल नेचर के हैं वहां जब आप जाते हो आपका एड्मिशन होता तो उसके बाद वहां के जो सीनियर है आपके आपकी उनसे खाने की क्योंकि आपको मतलब यह कि है सब कुछ है पर आपको अड्यस्मेंट तो करना ही पड़ेगा आपको अड्यस्मेंट थोड़े करने पड़ते हैं और उसके बाद हो जाता है आप यह चाहता हूं कि आप खाना बनाना सीख कराएं तो वह आपके लिए हलफुल रहेग हैं तो इसके बाद में हम जैसा सुचते हैं कि रूम्स वागे रागा होस्टल रूम्स वह भी सब क्लियर है कोई दिक्कत नहीं है मतलब इस इसके अलावा हाँ हाँ आप आप जो है यह सारी बाते हो गई उसके बाद एक सबसाब सबसे बड़ा इश्यू आता है कि mci का क्या होगा तो mci के लिए मतलब अगर आपके अच्छे मतलब देखिए एक बात होती है कि एक हुता टेलेंट ठीक है और दूसरा होता हाड़ वरक अगर आपके मानकस अच्छे हैं तो मतलब आपको कोई is it is कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी लेकिन अगर आपके मार्ग कम भी है तो है आपके पास आप हाड़ वक करें और बेस्ट है आपके लिए आप अगर आप हाड़ वग करते हैं तो उसके बाद जो it is माइंड बहुत से आपको कर बना रखा है तो उसके हिसाब से आप जो हैं कि जो आपके सीनियर्स हैं वह आपके साथ प्रिवियस के कुश्चन्स और जो भी डाउट है नॉर्मल वो डिसकस करते हैं आप से तो वो हेल्फुल है आपके लिए और यहां पर हम फर्स्ट एर से ही कोचिंग कर रहे हैं तो कोच प्रवत नहीं है और में यह बताना चाहता हूं कि इस्पारिंग मैंड जो है वो एक मतलब यह अब कंसल्टेंस यह आप जिसाब देखते हैं कि यह आखिक्कत आती होगी तो उसके लिए हमारे साथ हैं डॉक्टर आयूश है वह हमारे साथ में रहते हैं और यहां अगर और आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो आपका हाथ पकड़ने के लिए आपके साथ हमेसा हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है और all in all में यह बताना कहना चाहूंगा कि इंस्पारिंग माइंड जो है I am very thankful for them और they are our study partner they are not actually a consultancy thank you